Hello everyone, welcome to my channel. मैं Ankita Awasthi. इस वीडियो में आपको lucknow university से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने वाली हूँ। जैसा कि आप लोगों के मैसेजेस भी आ रहे थे कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है मैम, उस पर आप एक वीडियो बनाइए। आप लोगों के कई तरह के क्वेश्चंस थे कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना है और आपके पास कोई मैसेज आएगा या फिर आपको नोटिस के थ्रू देखना है, आपको यूनिवर्सिटी जा कर के वेरीफाई कराना है या फिर आप ऑनलाइन ही कर सकते हैं। तो बहुत तरह के क्वेश्चंस थे, तो उनके बारे में इस वीडियो में मैंने आपको बताया है। अगर आपको नहीं समझ आता है उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दीजिएगा। स्पेशली मैंने उसी टॉपिक पे वीडियो बनाया है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कई स-, कई सारे बच्चे क्वेश्चंस कर रहे थे, ठीक है। और ये यूजी और पीजी दोनों के लिए है। सबसे पहले हम यूजी की बात कर लेते हैं कि देखिए यूजी का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, कुछ बच्चों को कल के डेट में भी बुलाया गया था 27 को, कुछ बच्चों को 28 मतलब आज के डेट में भी बुलाया गया है। कुछ बच्चे जो हैं उनको, अ, ओल्ड बिल्डिंग में बुलाया गया है, ओल्ड कैंपस में बुलाया गया है lucknow university के, जिनका जहाँ पर उनका जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई कराया जाएगा, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर जो है, अलॉटमेंट लेटर के बारे में भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे। तो देखिए कई सारे बच्चों को अलॉटमेंट लेटर जो है वो घर पे पहुंचा दिया गया है, उनके घर पे अलॉटमेंट लेटर पहुंच गया है। कुछ बच्चों को पता ही नहीं चल रहा है कि कैसे अलॉटमेंट लेटर उनको मिलेगा और कैसे उनको पता चलेगा कि उनकी, उनकी सीट जो है वो रिजर्व हो रही है, उनको सीट मिल रही है या नहीं मिल रही है। इसके बारे में भी मैंने आपको लास्ट में बताया है, तो पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा भी है lucknow university यूजी पीजी दोनों के एडमिशन के बारे में इसमें बताना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो कैसे आपको करना है, स्पेशली उस टॉपिक पे हम बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि lucknow university की तरफ से कई तरह के नंबर हैं, सेवन नाइन सेवन सिक्स इस तरह के नंबर जो हैं वो इस नंबर से मैसेजेस गए हैं बच्चों के, जो उनका मोबाइल नंबर पड़ा था उनके फॉर्म में, तो उसमें मैसेज गए हैं कि आपको डॉक्यूमेंट जो है वो वेरीफाई कराने के लिए आना है। किस तरह के मैसेज गए हैं वो आप देखिएगा। तो देखिए कुछ इस तरह के जो मैसेजेस गए हैं वो गए हैं बच्चों के पास। यहाँ पे लिखा हुआ है कि come for documents verification with all your original documents. अभी मैं आपको डॉक्यूमेंट के बारे में भी बताऊंगी कि वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है कौन-कौन से ओरिजिनल लगेंगे और कौन-कौन से फोटोकॉपी लगेंगे, ठीक है। And one set of photocopy at office of BBA Institute of Management Sciences, second campus, Jankipuram, lucknow university at 11 AM on 26/10/2021, ठीक है। तो ऐसे मैसेज, अ, पहुंचे हैं बच्चों के मोबाइल पे। तो अगर ये मैसेज गया है इसका मतलब आपको यूनिवर्सिटी जा करके अपने डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे जो टाइम, ये जो भी प्लेस दिया गया है वहाँ पे जा करके आपको अपना जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई कराना है, ठीक है। एक दूसरा भी हमारे पास मैसेज है जो अंडर ग्रेजुएशन वाले बच्चे के, के पास गया है। एक और मैसेज मैं आपको वो भी दिखाती हूँ।
तो देखिए ये एक इस तरह का भी मैसेज है, वही मैसेज जो मैंने अभी एक पहले बताया है। तो यहाँ पे बीए के लिए है कि उनको अपना जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनका वन सेट कॉपी जो है वो वहाँ पे सबमिट करना है जा करके। तो ये कहाँ पे, ये देखिए यहाँ इसका दिया गया है, जो प्लेस है यहाँ पे आपको सबमिट करना है। और देखिए 28 और 29 की यहाँ पर डेट भी दी गई है, ठीक है। और ये जो है ये यूनिवर्सिटी जा कर के ही वेरीफाई कराना है। और यहाँ पे कौन-कौन से, यहाँ पे भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लगेंगे, कौन-कौन से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लगेंगे इसके बारे में भी हम अभी बात करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ गए हैं। अब भी देखिए यहाँ पे जो मैंने आपको मैसेजेस दिखाए हैं ये मैसेजेस बच्चों को पहुँचे हैं, जिन बच्चों को भी पहुँचे हैं इन बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के लिए यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा, ठीक है। अब जिनको नहीं आए हैं allotment letter आपको कैसे पता करना है, कैसे आपको पता करना है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है, तो देखिए यहाँ पे नोटिस भी दी गई है जो lucknow university की वेबसाइट पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप ऑफिशियल वेबसाइट जो है इसकी, just a second, official website पे आपको जाना है। मेन पेज पर ही आपको मिल जाएगा, जो होम पेज है यहीं पर आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। देखिए यहाँ पर मैंने इसके बारे में भी कल डिस्कस किया था कि इसके लिए पहले मैंने वीडियो आपको बना के दिया है, आप हमारे चैनल से देख सकते हैं। तो देखिए ये जो न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट है, यहाँ पर जो भी आपका ये दिया गया है, यहाँ पर देखिए सब कुछ आ रहा है, जो भी हमारी लेटेस्ट अपडेट आती है वो। तो हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि हमारे नोटिस क्या-क्या है। जो भी हमारी बैकग्राउंड वॉइस आ रही है प्लीज़ आप उसको इग्नोर करिएगा, घर पे काम चल रहा है। देखिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहले कि notice regarding verification of documents of student got admission in chemistry MSc first semester session 2021 to 22, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे आपको पहले ही मिल गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किसका बोला गया है, एमएससी फर्स्ट ईयर जो केमिस्ट्री के स्टूडेंट हैं उनके लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है जो एमए में एडमिशन ले रहे हैं इंग्लिश के, इंग्लिश। फिर नेक्स्ट है date of verification and reporting of BSc maths and BSc bio of admitted candidate of second round of allotment upgrade upgradation. यहाँ पे भी देखिए दो बहुत सारी नोटिसेस दी गई हैं हर एक स्ट्रीम के लिए। और यहाँ पे ये हो गया अंडर ग्रेजुएशन, ये हो गया पोस्ट ग्रेजुएशन। पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अभी इतनी सारी न्यूज़ आई हैं, केमिस्ट्री के लिए आया है और एमए इंग्लिश के लिए आया है। और जो हमारा अंडर ग्रेजुएशन के लिए है वो इन सब के लिए आपको क्या कराना होगा, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। यहाँ पे आप क्लिक कर, कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो भी जिसको जिसको भी कराना होगा यहाँ पे नाम लिखा होगा, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी, ठीक है। तो जो भी ये हमारी नई अपडेट्स आती हैं इनको आपको ज़रूर से देखना है। लिखा हुआ है extension of date of choice filling B P Ed, M A, M B A, M P Ed and M Ed. यहाँ पे जो हमारी चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आ रहा था ऑफिशियल वेबसाइट पे, उसकी जो डेट है वो एक्सटेंड हो गई है। आप इन सब्जेक्ट की जो डेट है वो, स्ट्रीम की जो डेट है वो एक्सटेंड हो गई है। आप वहाँ पर जो आपने अगर चॉइस फिलिंग नहीं करी है तो वहाँ पे जा करके आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। फिर लिखा हुआ है notification regarding extension of last date of direct admission in faculty of engineering, इसके लिए भी B S B S C second वो सेमेस्टर थर्ड, इन सब के देखिए सबके बारे में यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो पता चलती रहेगी। यहाँ पे तीन पेजेस में दिए गए हैं सारी इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे नोटिस देखना है, यहाँ से आप अपनी नोटिस देख सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। अभी हम बात करेंगे जो बच्चे बहुत कंफ्यूज हैं इस बारे में कि उनको ये नहीं समझ आ रहा है कि allotment letter के बारे में कैसे उनको पता चलेगा। देखिए सबसे पहला पॉइंट तो मैं आपको इजी वे बता रही हूँ, जो चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आता है ना, वहाँ पे आप जा करके अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे। चॉइस फिलिंग आपने कर ली, 200 जो रजिस्ट्रेशन फीस थी वो आपने दे दी, वो मुझे समझ आ रहा है। वहाँ पे फिर भी आप जाइएगा, क्लिक करिएगा, रजिस्टर जो ईमेल आईडी है वो डालिएगा और पासवर्ड डालिएगा। उसके बाद वो डालने के बाद आपका क्या लिख के आएगा, पासवर्ड नहीं, सॉरी रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और उसके बाद जो भी हमारा उसमें लिख के आता है पासवर्ड एंड ऑल जो भी होता है उसको आप डालेंगे। तो उसके बाद अगर आपको सीट कोई अलॉट की जाएगी, करी गई होएगी तो वहाँ पे आपका लिख के आ जाएगा, अगर नहीं की गई होगी तो वहाँ पे लिख के आ जाएगा कि नो सीट्स अवेलेबल, ठीक है, कोई अलॉटमेंट अलॉट जो सीट है वो अलॉट नहीं की गई है, ठीक है। एक तो आप ऐसे भी देख सकते हैं, दूसरा ऐसे है कि आप जो ऑफिशियल वेबसाइट इसके जैसा मैंने अभी बताया है, यहाँ पर जो हमारा पोस्ट, यहाँ पे मैं एक मिनट बता रही हूँ आपको, यहाँ पे ऑप्शंस पे जा करके जो पोस्ट ग्रेजुएशन वाला ऑप्शन आता है वहाँ पे जा करके भी आपको पता चल जाएगा। जो भी हमारे, एक मिनट आपको दिखाई देती हूँ, एडमिशन पे गए, यहाँ पे देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपको किस जिसके बारे में पता करना है यहाँ पे सब कुछ दिया गया है। यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन की ये लिंक दी गई, यहाँ पे आप क्लिक करिएगा। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। Cut off L L M notice दी गई है, फीस सबमिशन की प्रोसीजर दिया गया है, पीजी आप एक प्रोसीजर पढ़ लीजिएगा तो आपको और पता चल जाएगा। जो ये ब्राउचर है, ब्राउचर टाइप का खुल के आएगा। Provisional merit list of PG courses, यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट ओरिजिनल सबमिट करने हैं और कौन कौन से आपको फोटोकॉपी। देखिए जो ओरिजिनल करने हैं उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। माइग्रेशन जो है और ट्रांसफ़र जो है, इन इन सबको ओरिजिनल मांगा जा रहा है। तो आपको जहाँ भी आपने पिछला पिछली पढ़ाई करी है वहाँ से आपको ट्रांसफ़र और जो भी ये माइग्रेशन वाला है ये सब ओरिजिनल ही सबमिट करना है। और कहीं कहीं पर तो आय भी मांग रहे हैं, मतलब इनकम वाला जो है उसको भी ओरिजिनल मांग रहे हैं। बट ओरिजिनल जो है इनकम का देना एक बेवकूफ़ी है, उसकी फ़ोटोकॉपी आपको देनी पड़ेगी, क्योंकि एक दो स्टूडेंट जो है जिनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो बच्चे गए थे यूनिवर्सिटी, उन्होंने मुझे बताया है, तो इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ वहाँ पे मांगा भी जा रहा है, लेकिन आप फ़ोटोकॉपी देंगे, ठीक है। वहाँ पे क्लियर है, जो भी हमारे ओरिजिनल दिए जाएंगे वो दिए जाएंगे, जो भी आपकी टीसी है, जो भी आपने ये एडमिशन लेने के बाद जो माइग्रेशन निकलवाया है उन सब का, ठीक है, वो ओरिजिनल चाहिए, ठीक है। तो ये रही आपकी जो इन्फॉर्मेशन थी। अब कौन सी इन्फॉर्मेशन रह गई है, अभी जितनी फ़िलहाल मेरे हिसाब से इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको बता दी है। जो भी आगे नोटिस आएगी उसके बारे में हम बताएंगे। हाँ, दूसरी बात हम बात कर लेते हैं, हाँ चलिए इतनी तो बात अभी फ़िलहाल हो गई है, तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दूसरी बात ये है कि आ, हमारा चैनल जो है वो नया है, उसको आप प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। ऐसे ही जो हमारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहेंगी आपको मिलती रहेंगी, और जिस जिसके बारे में भी आपको पूछना है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पेज पे भी आप मैसेज कर सकते हैं। और अभी मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कुछ अपडेट डालने वाली हूँ, जैसा कि मैंने कल वीडियो एक डाला था रिजल्ट के बारे में, और जो जे एन यू है उसकी एक नई अपडेट आई है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। नेक्स्ट है बी बी ए यू और बी एच यू, इन दोनों के बारे में भी बात की जाएगी, तो आप हमारे चैनल पर ज़रूर से बने रहिएगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिएगा।